हाँ जी, गुड मॉर्निंग। चलो तो मैं एमटीपी कुछ है ही नहीं है एमटीपी में करवाने के लिए, पर हाँ कुछ क्वेश्चंस में अमेंडमेंट है, एक बार डिस्कस कर ले यार। एमटीपी के हिसाब से हम अनुमान लगा सकते हैं कि पेपर कैसे आ सकता है। तो पहले फर्स्ट सीरीज वन देखते हैं एमटीपी का, जो मार्च में इश्यू हुआ था। आ, क्या था? तो अगर मैं कहूँ कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में केस सिनेरियो बेस ही आना है, मुझे ऐसा लग रहा है दो एमटीपी को देखकर, जो कि कंपलसरी रहेगा दस नंबर के, मतलब दो दो नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा, टोटल फिफ्टीन क्वेश्चन रहेगा। ओके, अगर देखोगे तो अगर आप देखो दोनों एमटीपी देख सकते हो, अभी मैंने दोनों साथ साथ दिखाऊँगा कि जो भी क्वेश्चंस पूछे जा रहा है, जो भी क्वेश्चंस पूछे जा रहा है, ऐसा नहीं कि कहीं बाहर का उठाकर रख दिया, आपको आप ही के बुक से क्वेश्चन उठाएगा। जो हम डिस्क्रिप्टिव कर रहे थे वो उन्होंने वो इस तरह से, ये म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन है और ना जाने कितने बार किया ये क्वेश्चन मैं एमसीक्यूज में करवा चुका हूं आपसे। तो ये क्वेश्चन है और ये म्यूचुअल फंड का है, ठीक है सर, तो इसमें कुछ था नहीं, ये करवा चुका हूँ। और सिनारियो टू, मतलब यार ये टोटल चार क्वेश्चन आए थे, दो नंबर का एक, मतलब आठ क्वेश्चन। केस सिनारियो टू जो दे रखा है ये भी कन्वर्टिबल बॉन्ड का क्वेश्चन है, इसमें भी कुछ खास बात नहीं है। तो दो केस सिनारियो से हमें पता लगा कि यार अधिकतर क्वेश्चंस जो है वो न्यूमेरिकल रहे एमसीक्यूज में भी। तो बहुत सारे बच्चों का कहना सर थियोरी का एक एक शब्द रट्टा मार लेंगे, भैया कैसे करोगे। बच्चों का कहना सर फॉरेक्स का पूरा थियोरी रट लेंगे, मैं बताऊँगा कि क्या थियोरी आ सकता है एमटीपी के हिसाब से। सर केस सिनारियो थ्री में थियोरी दे रखा है बेटे, लेकिन ये वो वाला थियोरी है जिसमें आप कितना भी पढ़ लो काम नहीं आएगा, ये देख के समझ में आ जाएगा, हालांकि ये मैं डिस्कस कर चुका हूँ। तो अभी तक फर्स्ट एमटीपी देखने से ये समझ में आया कि न्यूमेरिकल क्वेश्चन आएगा, केस सिनारियो आएगा, ये तो बात पक्की है। न्यूमेरिकल आएगा और न्यूमेरिकल वही क्वेश्चन होगा जो आपकी बुक से उठाया जाएगा। और अगर बुक से उठाया जाएगा तो इसका मतलब सर हम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए ज्यादा इधर उधर दिमाग ना चलाए, अपना सिलेबस कर ले, दैट्स इट। थियरी भी पूछा जाएगा, ऐसा नहीं है कि थियरी पूछा गया पर उतना वो वाला थियरी नहीं, प्योर थियरी। छह नंबर का आया था, दो नंबर, मतलब पहला और दूसरा न्यूमेरिकल होगा है इसमें एमटीपी। सिनारियो फोर भी है और ये भी आ, कौन सा है, ये भी सर, ये भी क्वेश्चन हमारे बुक से ही उठाया गया। तो भाई सिंपल सी बात है, बुक के क्वेश्चन आप अच्छे से कर लीजिए, बहुत है आप।
अब सर डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन सत्तर नंबर के रहेंगे, ठीक है। अब उन्होंने जैसे क्वेश्चन नंबर वन जो दे रखा छह नंबर का, फॉरेक्स का क्वेश्चन है, नया कुछ नहीं है। अभी सर जो न्यू सिलेबस है, अगर न्यू सिलेबस का हम कुछ भी नहीं करते तो भी हमारा पेपर हो रहा है। तो ये फॉरेक्स का क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं है। ये हमारा सिक्योरिटी वैल्यूएशन का क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है, इसमें भी कुछ नहीं है। ये बात समझ लो कि थियरी आएगा, यूनिकॉर्न आ गया नया कौन स्टार्टअप, यूनिकॉर्न पर थियरी पूछा है और मैंने आपको करवाया हूँ। तो इसका मतलब सर जो अमेंडमेंट है उससे ज़्यादातर थियरी आने के चांसेस है। या प्लीज़ भाई जो एडिशन है उसका थियरी अच्छे से कर लेना। यूनिकॉर्न पर थियरी पूछा है, ओके। फिर ये इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट आईएफएम का क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन था, ओके। और सर ये वाला बेकार वाला गंदा वाला क्वेश्चन डाल दिया security valuation. Sustainable growth rate पे थियरी पूछा, ये तो पुराना वाला थियरी है। ये वाला क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है यार, मेरी बात समझना। ये वाला क्वेश्चन उन्होंने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में भी डाल रखा है और ये वाला क्वेश्चन उसने डिस्क्रिप्टिव में भी डाल रखा पोर्टफोलियो का। तो ये क्वेश्चन देख के चले जाना भाइयों, पोर्टफोलियो का क्वेश्चन। सर इसके अलावा कोई इसमें, ये देखो टोकनाइजेशन पे थियोरी, मतलब भाई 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 यूनिकॉर्न हो गया, टोकनाइजेशन हो गया, ये सब मैंने करवाया हूँ, ये थियोरी पूछा जा रहा। तो इसका मतलब इंस्टीट्यूट चाहता है आप ये गलती में मत रहना कि जो एडिशन हुआ उसको हम छोड़ के चले जाएगा तो काम बनेगा, बिल्कुल नहीं छोड़ सकते। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि न्यूमेरिकल आएगा, मैं ये भी नहीं बोल रहा हूँ रियल ऑप्शन के तीन ही तो क्वेश्चन है, मुझे ऐसा लगता है कि आएगा, पर अगर नहीं भी आया तो थियरी तो करना पड़ेगा। यूनिकॉर्न हो गया, ये अपना टोकनाइजेशन हो गया, या सिक्योरिटाइजेशन का थियरी तो ठीक है सर। इसके अलावा बॉन्ड रिफंडिंग का क्वेश्चन है, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं है जो हमने हमारी बुक में नहीं है, इसलिए मैं थोड़ा स्पीड से चल रहा हूँ, इसमें मुझे कुछ करवाने वाली बात है ही नहीं। डेरिवेटिव का क्वेश्चन है, डेरिवेटिव का ये वाला क्वेश्चन है ना, इसका एमसीक्यूज भी डाल रखा है, सिंपल क्वेश्चन है। ठीक है सर, आगे चले। ये हमारा बिजनेस वैल्यूएशन का क्वेश्चन डाल दिया, सिंपल क्वेश्चन है, इसमें भी कुछ है नहीं, कुछ नया कुछ नहीं। और ये बीटा मैनेजमेंट का अच्छा वाला क्वेश्चन, मतलब बीटा मैनेजमेंट कौन सा, पोर्टफोलियो सॉरी डेरिवेटिव वाला। और सर ये हमारा आई इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन। और सर कैपिटल बजटिंग का क्वेश्चन डालना ही था और कैपिटल बजटिंग का क्वेश्चन डाला है, लेकिन ये सीए इंटर वाला क्वेश्चन डाल रखा, बिल्कुल सिंपल सर्टेनिटी इक्विवेलेंट वाला क्वेश्चन। तो सर कैपिटल बजटिंग से क्वेश्चन आएगा, यस। तो अमेंडमेंट के नाम से इसमें क्या आया, यूनिकॉर्न, और क्या था इसके अलावा टोकनाइजेशन और कैपिटल बजटिंग। तो सर एक दो तीन चीजें समझ में आई एमटीपी से।
पहली चीज़ ये समझ में आई है कि सर केस सिनारियो बेसिस पे आएगा, मल्टीपल चॉइस, बिल्कुल सही। दूसरी एम टी पी वन जो है, दूसरी बात सर ये समझ में आई कि हमें ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है, बुक से क्वेश्चन उठाएगा डालेगा, ऐसा मेरा गैसिंग है, बुक से क्वेश्चन उठाएगा डालेगा, तो हम अपने सिलेबस पर ज़्यादा फोकस करें वो काम आएगा, ना कि इधर उधर के एमसीक्यूज देख। तीसरी चीज़ कि जो अमेंडमेंट है, जो एडिशन हुआ है, उसका थियरी देखना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और चौथी चीज़ हमको ये समझ में कि कैपिटल बजटिंग का क्वेश्चन आना ही है, क्योंकि इसमें भी डाल रखा और एमटीपी टू, ठीक है सर। तो आप डिस्कशन आप करवाओगे नहीं, एमटीपी कुछ करवाने वाली बात नहीं है, सब आपके सिलेबस में कवर्ड है, एक भी क्वेश्चन बाहर का नहीं। एमटीपी टू के विषय में जरूर डिस्कशन करना है, क्योंकि एक क्वेश्चन का चेंज कर दिया आईसीएआई ने, उस क्वेश्चन के मैटर पे मैं बात करूंगा। एमटीपी टू देखिए क्या ये आपके सामने है, MTP two, okay same situation रहेगी जैसा था, केस सिनारियो बेसिस तीस नंबर का। पहला क्वेश्चन ईवा से पूछा था, करवा चुका हूँ मैं एमसीक्यूज में। आ, मतलब सर ये भी क्वेश्चन सीधा बुक से उठा कर दिया है कि इसमें टोटल क्वेश्चन कितने दिए, टोटल पाँच दिया, मतलब दस नंबर, दो दो नंबर का एक क्वेश्चन आने वाला। केस सिनारियो बेसिस टू, ये किसका दे दिया सर, ये दे दिया हमको और एक्स का कैंसर अर्ली डिलीवरी का क्वेश्चन, ठीक है सर, मतलब इसमें नया कुछ नहीं था, नया। और एक नेटिंग का क्वेश्चन दे रखा है और ये मैंने आपको अच्छे से करवा, ठीक है, ओके। तो सर इससे बात फिर से वही कि थियरी पर बहुत ज़्यादा आप परेशान मत हो कि सर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आया तो पूरा की पूरा थियरी भर देगा, आप पागल हो गए हो कि यार पूरा थियरी डाल देगा, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो चिंता मत करो यार थियरी, ओके। बाकी वो चार चैप्टर का थियरी तो करना पड़ेगा। ये दोनों क्वेश्चन, ये सब सारे क्वेश्चन मैं करवा चुका हूँ। मैं बात कर रहा हूँ सत्तर नंबर की। आ, सर पहला क्वेश्चन ये भी कुछ नया नहीं, अभी तक नया कुछ नहीं था, ठीक है, ओके सर। ये पहला क्वेश्चन है, ये सिंपल क्वेश्चन था, बुक से ही है, तो इसमें कुछ समझाने वाली बात नहीं है। दूसरा क्वेश्चन भी सिंपल है, इसमें भी कुछ समझाने वाली बात नहीं। ये देखो succession planning in business, succession planning in business, नया थियरी, न्यू थियरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ तक मुझे समझ में आ रहा। तो आपसे हाथ जोड़ के विनती है, थियरी छोड़ना है छोड़ दो, मना नहीं कर रहा हूँ, पर जितना भी न्यू थियरी आया वो आपको देखकर जाना ही पड़ेगा। और वही चार चैप्टर, चार या पांच चैप्टर, हालांकि डेरिवेटिव का भी थियरी नहीं डाला है, पर डेरिवेटिव का थियरी जो नया आया है वो आपको देखना पड़ेगा, ओके। इसके अलावा उन्होंने फॉरेक्स का क्वेश्चन डाला छः नंबर का, ये तो वही क्वेश्चन है, उसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कोई दिक्कत।
डर्टी प्राइस ये भाई ये वाला मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट का क्वेश्चन डाल रखा है, ठीक है सर, आपको लगेगा तो आप बताना, हालांकि इसको मैं अच्छे से कर चुका हूँ सर। इसके अलावा करेंसी रिस्क, ये तो पुराना वाला है कुछ सर। ये पोर्टफोलियो का सिंपल सा क्वेश्चन है, में भी कोई दिक्कत नहीं। ये भी क्वेश्चन, ये कॉर्नर थ्योरम का क्वेश्चन डाल रखा है, कॉर्नर थ्योरम वैसे आ चुका है। ब्लॉकचेन पर फिर क्वेश्चन डाला है, this is blockchain concept, समझ रहे हो ना आप। अगर मैं देखूं मेरे आंखों के सामने दिख रहा है कि यार टोकनाइजेशन था पिछली एमटीपी में, उसके अलावा सक्सेशन प्लानिंग, ओके सर, सर इसमें क्या ब्लॉकचेन का पूछा है, और सर पिछले में टोकनाइजेशन के अलावा और मतलब यार न्यू थियरी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, प्लीज़ उसको अच्छे से चले। ओके, ये वाला क्वेश्चन भाई साहब भाई साहब भाई साहब क्वेश्चन नंबर फोर ए में चेंज कर दिया। ये वाला क्वेश्चन तो ना जाने, अगर वो सॉल्यूशन ना दे तो हम लोग इसको बहुत अच्छे से बना ले, लेकिन आईसीएआई ने इसका सॉल्यूशन चेंज कर दिया। ऐसे हमारी बुक में करीब करीब पाँच छः क्वेश्चन है और इसका इफेक्ट उन पाँच छः क्वेश्चंस पे पड़ गया। सर इसका वीडियो, इसका वीडियो डाल रहा हूँ, अगला ही अगला वीडियो इसी का आएगा जिसमें मैं करेक्शन क्या किया इंस्टीट्यूट ने समझाऊंगा, और सर पुराने जो क्वेश्चन है ओल्ड क्वेश्चन उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा वो भी मैं समझा दूंगा। इसके लिए सेपरेट वीडियो बना, सेपरेट वीडियो डाल दूंगा। भाई इस क्वेश्चन में चेंज हुआ है, आरएम हम जैसा निकालते, खैर वो अब मैं वहीं डिस्कस, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन आपको ध्यान देना पड़ेगा, बेहतरीन चेंज किया है। बाकी ये पोर्टफोलियो का नॉर्मल क्वेश्चन है। इसके अलावा और न्यू थियरी तो नहीं डाला है, what do corporate level history तो सिंपल पुराना थियरी है। इसके अलावा ये हमारा मर्जर का क्वेश्चन हो गया, मैं बिजनेस वैल्यूएशन ले लीजिए। और ये म्यूचुअल फंड का क्वेश्चन है। म्यूचुअल फंड में इसमें भी थोड़ा सा मैंने डिस्कस किया है क्योंकि इफेक्टिव यील्ड दिया है। वैसे इफेक्टिव यील्ड और एनुअल रिटर्न हम एक ही मानते हैं, क्यों? क्योंकि इंस्टीट्यूट मानता है। हालांकि मैंने आपको बता रखा इफेक्टिव यील्ड अलग होता है और एनुअल रिटर्न अलग होता है। तो इस पे भी मैं आपको बता दूंगा कि अब आपको इसमें क्या करना पड़ेगा। इसके लिए भी मैं सेपरेट वीडियो, दो क्वेश्चन है जिसके लिए मैं सेपरेट वीडियो डालूंगा। ओके सर, और बाकी सेंसिटिविटी एनालिसिस का क्वेश्चन डाला है, कैपिटल बजटिंग का एक क्वेश्चन आएगा और दोनों ही क्वेश्चन बुक से ही डाला है भाई। तो प्लीज कैपिटल बजटिंग के प्लीज जो ऐसे स्टडी मैट में जो क्वेश्चन है एटलीस्ट वो तो कर ही लेना, ठीक है। बाकी और कुछ नहीं है। दो क्वेश्चन मुझे आपको सेपरेटली बताना पड़ेगा, इसमें दो क्वेश्चन और ये हमारा इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट का आरटीपी में, इसमें एमटीपी में ऐसा कुछ नहीं है, बस वो दो क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तो सिंपल है।
पोर्टफोलियो के क्वेश्चन में चेंज हुआ, उसका वीडियो इसके बाद डाल रहा हूँ। तो कहानी मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गई। कैपिटल बजटिंग का क्वेश्चन आएगा जो कि मुझे उम्मीद है, और आपको भी, मुझे क्या बताना, आप खुद समझदार हो, आपको भी मालूम है कैपिटल बजटिंग आएगा। और बहुत मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन में मुझे नहीं लगता कि थियरी उठाकर आपसे सीधा पूछ लेगा दस नंबर का थियरी। ये सिनेरियो मतलब यार क्वेश्चन डालेगा और उस पर पूछेगा, ठीक है। बाकी वो तेरह केस सिनेरियो करवा रखा हूँ, वो थर्टीन केस सिनेरियो कर लीजिए, सफिशिएंट है। Thank you so much. अगला वीडियो किस चीज़ का डाल देता हूँ सर, अगला वीडियो आप वो पोर्टफोलियो का क्वेश्चन में क्या करेक्शन हुआ है वो डाल दोगे कि हमें वो अपलोड कर दे, ठीक है। Thank you so much.